जो आपका इंग्लिश का चैप्टर थ्री है, सॉरी चैप्टर थ्री है नंबर्स वाला इंग्लिश ग्रामर का, इसमें हमने क्या करना उसका पार्ट बी करेंगे आज। सर्कल the singular, singular मतलब एक वचन, वो जो एक वचन होएंगे इनमें उसको आपने सर्कल कर देना, जो बहुवचन होएंगे मतलब एक से ज़्यादा होएंगे उसको आपने क्या कर देना, अंडरलाइन कर देना। जैसे टू बॉयज़, अब यहाँ पे बॉय नहीं है, बॉयज़ है ना, बहुत सारे लड़के हैं ना, तो उन्होंने क्या बोला, प्लूरल को आपने क्या कर देना, अंडरलाइन, इसलिए हमने इसे अंडरलाइन कर दिया। Were playing in the park, अब यहाँ पे पार्क है तो एक पार्क की वो बात कर रहे हैं ना, तो इसलिए इसको क्या कर दिया, सिंगुलर को हमने क्या कर देना, सर्कल, इसको सर्कल कर दिया। My right foot hurts, foot क्या है इसमें, जो आपका क्या सिंगुलर है, हर्ट, हर्ट से क्या बन गया, हर्ट्स, तो इसको आपने क्या कर दिया, अंडरलाइन कर दिया। नेक्स्ट है the oxen was standing in the front of gate. Ox से क्या बनता है आपका, ऑक्सन बनता है, ऑक्स आपका सिंगुलर होता है, ऑक्सन आपका प्लूरल है, इसलिए इसको आपने अंडरलाइन कर दिया। गेट है ना, गेट्स नहीं है, सिंगुलर, तो आपने सर्कल लगा दिया। The man, man नहीं है, मैन है ना, तो ये क्या प्लूरल होता है, कल भी आपने किया था, ठीक है। शर्ट्स है वो क्या है, वो भी प्लूरल है, वो मैन वो भी प्लूरल है, और जो आपके ड्रेसेस है वो भी बहुवचन है, ठीक है। The boxes बहुवचन है, इसलिए आपने इसे क्या कर दिया, प्लूरल, इसे अंडरलाइन कर दिया। कॉर्नर एक कॉर्नर है, एक रूम है, इसलिए इनको आपने सर्कल लगा दिया। ये आपने ऐसे ही करने हैं। नेक्स्ट आपका सम है, सॉरी नेक्स्ट आपका पार्ट है, write the plural form of the nouns given in bracket. जो भी आपको ब्रैकेट में नाउन्स गिवन है उनके प्लूरल फॉर्म आपने लिखनी। लीफ को आप क्या लिखते हो, लीव्स। रूफ को क्या लिखते हो, रूफ्स। चाइल्ड को क्या लिखते हो, चिल्ड्रन। टूथ को क्या लिखते हो, टीथ। वैली को क्या लिखते हो, वैलीज। फेयर को क्या लिखते हो, फेरीज। डियर का आपका डियर ही रहता है। माउस का क्या लिखते हो, माइस।